पालिज इसके लाल लाज नाम है उसका सूरज लाज चुटी ममा भीया फिर से रेड हो गए अब क्या होता हूँ ऐसे ही है सूरज गुस्से में लाल लही आपका गुला हो जाता है यह कहानी है गर्म सूरज की उसकी गर्मी से परेशान उसके अपनों की यह कहानी है इस गर्म शरीर के थंडे सपनों की मासूम सूरज अपनी गर्मी से अंजाना था आइसक्रिम खाने के लिए दिवाना था सौफ्टी पकरता तो जल जाती और दूद की कुलफी बिगल जाती घर की चीजों में भी गर्मी दिखती रही तो अमारा हाथ चला जेता है पेरेंट्स की टेंशन बढ़ती रही पर भाई होसला तो रखना था भाई बच्चा भी तो अपना था थंडे को गर्म करना बाल्टी के पानी को बॉल करना बहन के बालों को स्ट्रेट करना और कभी-कभी मस्ती में डैर डेविल बनना फेस पे कलन के खेत की मुलतानी मिट्टी हेड पे बच्चन की दुकान का थंड़ना थिल पीट पे शारुक का कूल कूल पाउडर भी उड़ गया और मुन्ना बरब बीपो का आइडिया भी भाब बन गया माबाप ने क्या क्या नहीं किया मंदिर के घंटी चर्फ में फादर बंटी गुरद्वारे की सीडियां और दरगा की कवालियां पर सूरज ज्यों का त्यो रहा मिया बस अब लास रिजोर्ट है इसकी शादी शायद इसी से इसी गर्मी निकल जाए लड़की के घर चाय की चुसकी चल रही थी सूरज मुखी शर्माते हुए बजिया तल रही थी इतने में लड़की के पपा छिलर जी बोले तो चक्रवर्ती साब रिष्टा पक्का समझें हाँ हाँ जरूर पर हम आपके एक बात बताना तो भूली गए चक्रवर्ती जी ने किया साइलेंट मोड छिलर फैमली के सामने की सूरज की गर्मी डाउनलोड सुनकर छिलर जी फिर से बोले बस इतनी सी बात बेटा सूरज मुखी हर सब का मुझ मिठा कर आओ भाई सूरज मुखी जट से कुलफी ले आई एक एक करगे सब को थमाई थाइंक यू थाइंक यू ले ली जी बट इस बार सूरज की कुलफी ना पिकर पाई और ये देख छुट की चिल्लाई ममा बया ठीक हो गए रिष्टा पक्का हो गया सूरज वाकरी चंगा हो गया इस तरह हमारी थंडी गरम स्टूरी का हैपी एंड हो गया